Rajasthan police भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों का Rajasthan Gk Training के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज से हम आपके लिए नई टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम भारत, जो भारत सामान्य ज्ञान है, इंडिया जीके है, उससे संबंधित हर एक टॉपिक से संबंधित अपन एक वीडियो जरूर डालेंगे हम आपके लिए, जिससे आपकी तैयारी को चार चांद लग सके। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं भारत की स्थिति में विस्तार से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों की, जो पिछली भर्ती परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, जैसे एलडीसी हो गया, रीट हो गया, ठीक है, police constable हो गया, एसआई हो गया, आरएस हो गया। इन सभी भर्ती परीक्षाओं में जितने भी इस टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं आज के इस वीडियो में हल करने वाले हैं। तो बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पेशेंस बनाकर अंत तक जरूर देखना और अपना स्कोर लास्ट में शेयर करना कि हाँ मेरी तैयारी इस प्रकार से है और मेरे इतने प्रश्न में से इतने प्रश्न सही हो रहे हैं। ठीक है, तो चलिए बिना किसी विलंब के आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। जय हिंद, जय भारत। चलिए, तो पहला प्रश्न आप सबके सामने है कि भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, और आपने थंबनेल पर भी देख लिया होगा भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी के बारे में आपसे पूछे तो हाई कोर्ट एलडीसी एग्जाम 2022 में पूछा गया प्रश्न है। इसका जवाब आपको देना है और इसका जवाब सही जवाब आ जाए कंचनजंगा भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी मानी गई है। ठीक है, याद रहेगा। चलिए अगला कि भारत से होकर कौन सी रेखा गुजरती है, तो ये भी अपने हाई कोर्ट एलडीसी एग्जाम में पूछा गया है। दोस्तों ये चाहे एग्जाम कोई सी भी हो, लेकिन अपन को तैयारी करनी है और अपना टॉपिक है भारत की स्थिति में विस्तार। अगर आपने भारत की स्थिति में विस्तार को अच्छे से पढ़ रखा है, शायद आपने सीईटी के वक्त में पढ़ा होगा या फिर पहले से ही आप पढ़ चुके होंगे, इतना तो मेरे को भरोसा है। तो आज हम सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस की बात करेंगे और हमेशा अपने चैनल पर सिर्फ और सिर्फ आपको प्रैक्टिस ही देखने को मिलेगी, किसी भी सब्जेक्ट की हो, चाहे वो साइंस की हो, चाहे राजस्थान जीके की हो या फिर इंडिया जीके की हो। मैं सिर्फ प्रैक्टिस पर विश्वास करता हूँ, जितनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी उतना ही ज़्यादा आपका टॉपिक क्लियर होगा। ठीक है, तो प्रैक्टिस की बात करते हैं तो प्रैक्टिस की ही बात करेंगे। ठीक है, तो भारत में से कौन, भारत में से होकर कौन सी रेखा गुजरती है, इनमें से दोस्तों भारत से होकर तो कर्क रेखा ही गुजरती है और राजस्थान से पूछ ले तो बांसवाड़ा और डूंगरपुर से होकर कर्क रेखा गुजरती है। भारत में से तो कर्क रेखा ही गुजरती है। ठीक है, और राजस्थान के, राजस्थान के, राजस्थान के दोस्तों बांसवाड़ा और डूंगरपुर जिले से होकर गुजरती है। ये बातें आपको यहाँ से क्लियर हो जानी चाहिए। चलिए इसी के साथ तीसरा प्रश्न है कि भारतीय मुख्य भूमि में सबसे लंबी तटरेखा निम्न में से किस राज्य की है। तो भारतीय मुख्य भूमि में सबसे, सबसे लंबी तटरेखा निम्न में से किस राज्य की है, और वो है गुजरात की। किसकी है? गुजरात की है। ठीक है, गुजरात की है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी जल संधि भारत और श्रीलंका को पृथक करती है। तो ऐसी कौन सी जल संधि है जो भारत और श्रीलंका को पृथक करती है, अलग करती है, और वो है पाक जल संधि। कौन सी है? पाक जल संधि अपने भारत और श्रीलंका को अलग करती है। अगला है कि वर्कला बीच भारत के किस राज्य में स्थित है। तो दोस्तों वर्कला बीच अपने भारत के कौन से राज्य में है? बिल्कुल केरल राज्य में है वर्कला बीच। ठीक है, याद रहेगा। चलिए अगला छठा प्रश्न है प्यारे साथियों कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है। तो भारत का अक्षांशीय विस्तार आपसे पूछ ले तो आपको बताना है आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तर भारत का अक्षांशीय विस्तार माना गया है। ठीक है, सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी जल संधि श्रीलंका को भारत से अलग करती है, और श्रीलंका को भारत से अलग करने वाली जल संधि का जल संधि का नाम आपसे पूछ ले, इनमें से दोस्तों ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात करें तो इनमें से कौन सा आ जाएगा? मन्नार की खाड़ी। क्या जाएगा? मन्नार की खाड़ी अपने, मन्नार की खाड़ी अपने श्रीलंका को भारत से अलग करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कयाल किस तट पर स्थित है? दोस्तों कयाल किस तट पर स्थित है? कयाल अपने मालाबार तट पर स्थित है। कहाँ पे है? मालाबार तट पर स्थित है। अगर आपको वीडियो जरा सी भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों में शेयर करना जो Rajasthan police constable सीईटी की तैयारी कर रहे हैं, उनमें उनके लिए ये वीडियो काफी फायदेमंद होने वाली है। ठीक है, नवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस में सैंडल पीक स्थित है? तो किस में सैंडल पीक स्थित है? तो सैंडल पीक अपने उत्तरी अंडमान में है। कहाँ पे? उत्तरी अंडमान में अपने सैंडल पीक स्थित है। अगला प्रश्न है कि विश्व में राजस्थान किस गोलार्ध में स्थित है? बिल्कुल पूछा गया प्रश्न है कि विश्व में राजस्थान किस गोलार्ध में स्थित है। तो विश्व के अकॉर्डिंग बात करें तो उत्तर पूर्वी, उत्तर पूर्वी गोलार्ध पर राजस्थान स्थित है। उत्तर पूर्वी गोलार्ध में अपने राजस्थान स्थित है। चलिए अगला प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में सबसे बड़ा देश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व का भारत है दोस्तों, वे विश्व का दोस्तों सातवां सबसे बड़ा देश है। कौन सा है? सातवां सबसे बड़ा देश है और सबसे बड़ा देश पूरे वर्ल्ड पर फर्स्ट नंबर पे आता है रूस, उस, उसके बाद सातवें स्थान पर आता है अपना भारत। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है बारहवां की निम्न भारतीय, निम्न भारतीय राज्यों में से कौन सा राज्य अधिकतम अन्य भारतीय राज्यों से सीमा साझा करता है? तो निम्न भारतीय राज्यों में से ऐसा कौन सा राज्य है जो अधिकतम अन्य भारतीय राज्यों के साथ सीमा साझा करता है? तो वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश अन्य राज्यों से अधिकतम सीमा साझा करता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखने को मिलता है अपन को कि पश्चिमी घाट के आर पार सबसे चौड़ा विदर कौन सा है? तो पश्चिमी घाट के आर पार सबसे चौड़ा विदर आपसे पूछ रहे तो पटवार एग्जाम में पूछा गया है, वो है पालघाट। कौन सा है? पालघाट। अगला कि निम्न स्थानों में से कौन सा स्थान दिसंबर में अधिकतम सूर्य का प्रकाश प्राप्त करता है? तो इनमें से दोस्तों ऐसा कौन सा स्थान है जो दिसंबर में सबसे ज्यादा सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश प्राप्त करता है? और इनमें से दोस्तों बात करें ऑप्शन के अकॉर्डिंग, कन्याकुमारी आपके पास है, कोलकाता है, पुणे है, लेह है। तो कन्याकुमारी सबसे ज्यादा प्रकाश ग्रहण करती है। ठीक है, ये बात आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। पंद्रहवां प्रश्न देखने को मिलता है कि निम्न में से किस राज्य की सीमाएं चार राष्ट्रों की सीमाओं से जुड़ी हुई है? तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सीमाएं चार राष्ट्रों की सीमाएं से जुड़ी हुई हैं? तो इनमें से दोस्तों असम नहीं, उत्तर प्रदेश नहीं, नागालैंड नहीं, इनमें से कोई भी नहीं। इसका राइट आंसर दोस्तों फोर्थ नंबर का आ जाएगा। ये पटवार एग्जाम में पूछा गया, द्वितीय चरण में पूछा गया प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, कंफ्यूज करने वाले प्रश्न है। ठीक है, इनमें से नहीं इसका राइट आंसर देखने को मिलेगा। कर्क रेखा से गुजरती है, कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? तो बिल्कुल एमपी से होकर गुजरती है कर्क रेखा। और अगर इसमें राजस्थान होता तो राजस्थान भी अगर हम टिक कर देते। ठीक है, चलिए अगला है दोस्तों भारतीय, भारतीय समुद्री तट रेखा की कुल लंबाई कितनी है? तो भारतीय समुद्री तट रेखा की कुल लंबाई आपसे पूछ सकता है, तो आपको बताना है सात पिचहत्तर सात पाँच एक छः, मतलब सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर अपने भारतीय समुद्री तट रेखा की कुल लंबाई है। अगला कि उत्तरी दक्षिणी गलियारा जोड़ता है, अठारहवां प्रश्न है कि उत्तरी दक्षिणी गलियारा जोड़ता है किसको किससे जोड़ता है दोस्तों? उत्तरी दक्षिणी गलियारा तो दोस्तों अपने श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ने का कार्य करता है उत्तरी दक्षिण गलियारा, ठीक है, श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ने का कार्य करता है उत्तरी दक्षिणी गलियारा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि दी गई भू आकृतियों का दी गई भू आकृतियों का उत्तर से दक्षिण दिशा में उपस्थिति का सही क्रम कौन सा आ जाएगा? तो दी गई भू आकृति है इनका उत्तर से लेकर, उत्तर से मतलब कि यहाँ से लेकर के नीचे तक का स्तर किस प्रकार से अपन इसको सही क्रम में जमा सकते हैं उसको अपन को बताना है। तो दोस्तों इसको इसकी अगर आप बात करें तो सबसे पहले भाबर आ जाएगा, फिर तराई, फिर खादर, फिर डेल्टा, इस प्रकार से चौथा ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत चीन सीमा की पूर्वी सीमा क्या कहलाती है? तो भारत चीन की जो पूर्वी सीमा है दोस्तों ये अपने मैकमोहन रेखा कहलाती है, बिल्कुल मैकमोहन रेखा कहलाती है। अगला कि भारतीय मानक देशांतर भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? तो भारतीय मानक देशांतर दोस्तों अपने भारत के भारत के पांच राज्यों से गुजरती है। किस कि, कितने? पांच राज्यों से होकर गुजरती है भारतीय मानक देशांतर। अगला प्रश्न है प्यारे साथियों कि निम्नलिखित में से यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के प्रायद्वीपीय पट का उप आर्थिक प्रदेश नहीं है? तो भारतीय भारतीय प्रायद्वीपीय पट का उप आर्थिक प्रदेश इनमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें से दोस्तों बुंदेलखंड बुंदेलखंड का पठार नहीं है, बाकी महाराष्ट्र का पठार है, कर्नाटक का पठार है, आंध्र प्रदेश का पठार है, ठीक है। चलिए अगला है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो भारत का दक्षिणतम बिंदु दोस्तों आपसे पूछ ले, बिल्कुल आपको पता होना चाहिए, अपने निकोबार द्वीप समूह में है। कहाँ पे है? निकोबार द्वीप समूह में, यानी कि भारत के सबसे नीचे ही नीचे निकोबार द्वीप समूह देखने को मिलता है और वहीं पे अपने दक्षिणतम बिंदु है राजस्थान का, सॉरी भारत का, ठीक है। चलिए इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करें तो तराई के दक्षिण में तराई के दक्षिण में प्राचीन तलछट में निर्मित मेखला कहलाती है। तो तराई के दक्षिण में प्राचीन तलछट में निर्मित मेखला क्या कहलाती है दोस्तों? ये अपने कहलाती है भागर। क्या कहलाती है? भागर कहलाती है। अगला प्रश्न है कि बिहार में सासाराम से लेकर राजस्थान में चित्तौड़गढ़ तक फैली लगभग क्रमिक क्रमिक पट्टी जिस शैली समूह की है वह शैली समूह कौन सा है? और वह शैली समूह विंध्यन शैली समूह कौन सा है? विंध्यन शैली समूह में स्थित है ये पट्टियां, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि 10 डिग्री चैनल विभाजित करता है, तो 10 डिग्री चैनल किन किन को विभाजित करता है? तो 10 डिग्री चैनल दोस्तों अपने ग्रेट अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है 10 डिग्री चैनल, ठीक है। अगला प्रश्न देखने को मिलता है दोस्तों अपन को कि पीर पंजाल श्रेणी जिसका अंग है वह है, तो पीर पंजाल श्रेणी किसका अंग है? तो लघु हिमालय का अंग है, पीर पंजाल श्रेणी लघु हिमालय का अंग है।
अगला प्रश्न है कि समुद्र की तरफ भारत की क्षेत्रीय सीमा का विस्तार है, तो समुद्र की तरफ भारत की क्षेत्रीय सीमा का विस्तार आपसे पूछ ले तो आपको बताना है दोस्तों टू पॉइंट सॉरी इक्कीस पॉइंट नौ किलोमीटर है। कितना है? समुद्र की तरफ भारत की क्षेत्रीय सीमा का विस्तार इक्कीस पॉइंट नौ किलोमीटर देखने को मिलता है। और अगले प्रश्न बनते हैं दोस्तों अपने बिल्कुल सीधे सीधे सिंपल सिंपल वन लाइनर प्रश्नों के रूप में है सभी प्रश्न, मैं आपको बताता जाऊंगा और आपको याद करते रहना है। उनतीसवां प्रश्न है कि ध्रुवीय क्षेत्र के बाहर सबसे बड़ा हिमानी भारत में, ध्रुवीय क्षेत्र के बाहर सबसे बड़ा हिमानी भारत में स्थित है और वो है सियाचिन। सियाचिन हिमानी, हिमानी मतलब बर्फ से ढका हुआ है, ध्रुवीय क्षेत्र के बाहर सबसे बड़ा हिमानी भारत में स्थित है और वो है सियाचिन, ठीक है, सियाचिन। अगला है दोस्तों, अगला है दोस्तों, अगला क्या कह रहा है कि भारत के पूर्वी तटीय मैदान को दक्षिण भारत में किस नाम से जानते हैं? तो कोरमंडल के नाम से जानते हैं। भारत के पूर्वी तटीय मैदान को दक्षिण भाग में अपने कोरमंडल के नाम से जानते हैं। इसकी व्याख्या के बारे में बात करें तो पूर्वी तटीय मैदान बंगाल की खाड़ी के तट के साथ साथ वह उत्तर में गंगा नदी जो अपने पश्चिम बंगाल में पड़ती है के मुहाने से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी अंतर्द्वीप तट जो अपने तमिलनाडु में है तक फैला हुआ है। इसके उत्तरी भाग को उत्तरी सरकार एवं मध्य भाग को गोलकुंडा तट कहा जाता है, जबकि दक्षिण भाग को कोरोमंडल के नाम से जानते हैं। भारत के पूर्वी तटीय मैदान को दक्षिण भाग में है उसको कोरोमंडल के नाम से जानते हैं। ये बातें आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। इसी के साथ अगला प्रश्न है कि क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? बिल्कुल गोवा है। गोवा अपनी क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य देखने को मिलता है। इसकी व्याख्या की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य अपने कौन सा है? राजस्थान है, जिसका क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। वहीं सबसे छोटा राज्य की बात करें तो वो है राज्य गोवा, जिसका, जिसकी जो कुल लंबाई है वो है तीन हज़ार सात सौ दो किलोमीटर है, ठीक है। और अगला प्रश्न है जो आपकी police constable एग्जाम में पूछा गया था और वह है कि तीन बीघा गलियारा किन दो देशों को आपस में जोड़ता है? तो तीन बीघा गलियारा अपने भारत व बांग्लादेश को जोड़ता है। किसको? भारत व बांग्लादेश को जोड़ता है। इसी के साथ अगला प्रश्न है कि कौन सा राज्य उत्तरी पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? तो सात बहनों का भाग नहीं है तो दोस्तों इनमें से पूछा गया था कि सात बहनों का भाग नहीं है, तो सात बहनों का विकल्प है मेघालय, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा। तो पश्चिम बंगाल सात बहनों का भाग नहीं है। वहीं सात बहनों की बात करें तो पूर्वोत्तर के सात राज्यों अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा को सात बहनों के नाम से जाना जाता है। किन किन को? अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा को सात बहनों के नाम से जाना जाता है। इनमें से दोस्तों पश्चिम बंगाल सात बहनों में शामिल नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के, भारत के किस दिशा में, भारत के किस दिशा में पाकिस्तान स्थित है? तो पश्चिमी और उत्तरी दिशा में या उत्तर पश्चिम दिशा में अपने भारत के, भारत के उत्तर पश्चिम दिशा में क्या है? पाकिस्तान स्थित है, ठीक है। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? एचएम हेडमास्टर एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है और आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा भारत के, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सुदूर पूर्व में कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो सुदूर पूर्व में कौन सा देश यानी कि दूर में स्थित कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? और वो है म्यांमार। कौन सा है? म्यांमार देश है। अगला प्रश्न साथियों कि एशिया के किस भाग में पाकिस्तान अवस्थित है? बिल्कुल दक्षिण एशिया में, दक्षिण एशिया में पाकिस्तान स्थित है, पाकिस्तान स्थित है दक्षिण एशिया में, ठीक है। एशिया के हिसाब से बात करें तो दक्षिण एशिया में कौन सा है, कहाँ पे है? पाकिस्तान है दक्षिण एशिया में, ठीक है। इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करें प्यारे साथियों तो निम्नलिखित में से किस प्रदेश या देश की सीमा अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती? तो मणिपुर की, मणिपुर की, मणिपुर की दोस्तों अपनी सीमा अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती है, ठीक है। ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, डायरेक्ट वन लाइनर के रूप में दिया गया है, ठीक है। अब ऑप्शन आ रहे हैं आपके सामने कि निम्नलिखित नगरों में से कौन सा भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट अपने सिंगापुर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका सही आंसर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट नगर अपना कौन सा है? सिंगापुर है, ठीक है। तो सह्याद्री क्या है? तो सह्याद्री पश्चिमी घाट है दोस्तों। पश्चिमी घाट केरल का तट है जो कन्न देवन हिल्स पर स्थित है, कन्न देवल हिल्स पर स्थित है, जिसको सह्याद्री पर्वत श्रृंखला उत्तर से दक्षिण की तरफ 1600 किलोमीटर लंबी है। इसको सह्याद्री, सह्याद्री पश्चिमी घाट के नाम से जाना जाता है। अगला है कि बागर और खादर रचनाएं संबंधित है, तो गंगा यमुना मैदान से संबंधित है बागर और खादर रचनाएं, ठीक है। सिलीगुड़ी गलियारे से होकर कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? तो सिलीगुड़ी गलियारे से होकर दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच थर्टी वन गुजरता है। कौन सा गुजरता है? थर्टी वन गुजरता है, ठीक है। यदि गोहार मोती पूर्व में है, यदि गोहार मोती दोस्तों, यदि गोहार मोती दोस्तों देखिए, यदि गोहार मोती पूर्व में है, सियाचिन ग्लेशियर उत्तर में है, तो दक्षिण में क्या होगा? तो इंदिरा पॉइंट दक्षिण में होगा, ठीक है। ध्यान दीजिए दोस्तों, ध्यान दीजिए कि भारत किस देश के, भारत किस देश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को साझा करता है? तो भारत पाकिस्तान के साथ सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा को साझा करता है, क्योंकि भाई बाप है भारत पाकिस्तान का, इसलिए साझा तो करेगा ना, ठीक है। तो ये बातें आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। तो भारत और पाकिस्तान के मध्य कुल अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई 3323 किलोमीटर की है, जिसमें जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात राज्यों की सीमा पाकिस्तान से सटी हुई है और यहाँ से ही अपने पाकिस्तान और भारत का बॉर्डर देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अगला पैंतालीसवां प्रश्न है कि किस देशांतर रेखा के अनुरूप भारतीय मानक समय तय किया गया है? तो साढ़े साढ़े बयासी पूर्व, साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर रेखा के अनुरूप ही भारतीय मानक समय तय किया गया है। और अगला प्रश्न देखने को मिलता है साथियों कि भारत के किस यामोत्तर का स्थानीय मानक समय, समय माना जाता है? तो भारत के किस यामोत्तर का स्थानीय समय मानक मान, मानक समय माना जाता है? तो वो है बयासी, बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व भारत के यामोत्तर का स्थानीय समय मानक माना जाता है। ठीक है, लास्ट प्रश्न आज के इस वीडियो का दोस्तों, आज के इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि सबसे लंबी तटीय रेखा वाला भारतीय राज्य कौन सा है? तो सबसे लंबी तटीय रेखा वाला, समुद्री रेखा वाला अपने भारतीय राज्य आपसे पूछ रहे तो वो है गुजरात। कौन सा है? गुजरात है साथियों। ठीक है, तो एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें अपन ने जाना था, जिसमें अपने भारत की स्थिति में विस्तार से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को जाना था। बहुत सारे प्रश्न हैं। अगर आप इस वीडियो पर दोस्तों, इस वीडियो पर 15 लाइक कर देते हो, कितने? सिर्फ और सिर्फ 15 लाइक और 50 व्यूज, 50 जने इस वीडियो को देख लेते हैं। अगर आप 15 लाइक इस वीडियो पर आ जाते हैं तो मैं इसका सेकंड पार्ट जरूर बनाऊंगा। और आपके लिए हर रोज, आपके लिए दोस्तों police constable की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए हर रोज एक वीडियो जरूर मैं डालूंगा। अगर इसको आप प्यार मोहब्बत दिखाते हो तो नीचे कमेंट के माध्यम जरूर बताना कि किस प्रकार से लगी आपको यह वीडियो, किस प्रकार से लगी, मेरी ये छोटी सी मेहनत थी, आपको किस प्रकार से लगी, नीचे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बता कर जाना। तो जय हिंद, जय भारत, जय जय राजस्थान, thank you, धन्यवाद।